Dear ICSE and ISC student, जो मेरे बोर्ड पर कई दिनों से लिखा हुआ आप कुछ वर्ड देख रहे होंगे, इसको लेकर मैं कंफर्म करने की कोशिश कर रहा था। यानी CISCE 2021 के बोर्ड एग्जामिनेशन में स्टूडेंट के कॉन्फिडेंस को बहाल करने के लिए एग्जामिनेशन ऑफलाइन मोड में स्टूडेंट पार्टिसिपेट करे उसके लिए, और स्कूलों को इंकरेजमेंट या बूस्ट देने के लिए कि उनके जो जुलाई में रिजल्ट आएंगे ICSE क्लास टेंथ और ISC क्लास ट्वेल्थ 2021 के, वे कम से कम बेहतर होंगे। इसके लिए off the record, no fail, all pass and to secure maximum marks to greater extent की पॉलिसी अपनाई जाएगी। हालांकि इस विषय पर कंफर्म करने के लिए स्कूल के हेड या CISCE के ऑफिशियल कुछ नहीं बोलते हैं, लेकिन जो बातें मानी गई हैं उसके मुताबिक स्टूडेंट को फेल करने के रणनीति को नहीं अपनाया जाएगा। इसके पीछे की एक वजह 2020 का ऑनलाइन टीचिंग या स्टडी का जो प्रोसेस था, जिसमें स्टूडेंट बुरी तरह से क्रम्बल डाउन हो गए, इस बात को CISCE एक्सेप्ट करता है। इसीलिए बच्चों को मैक्सिमम पास करने की पॉलिसी अपनाई जाएगी। जो कॉपी चेकिंग यानी स्टूडेंट जो ICSE और ISC वाले होंगे उनके स्टैंडर्ड आंसर बुकलेट को चेक करने के लिए एग्जामिनर, हेड एग्जामिनर, सुपरवाइजर, जितने भी इस सिस्टम के हिस्से होते हैं उन सभी को एक बात कही जाने कि ऑफ द रिकॉर्ड है कि find all maximum ways to promote the student और pass the student as far as possible, कि अधिकतम वे रास्ते खोजने होंगे जिससे कि स्टूडेंट को पास कर दिया जाए या प्रमोट कर दिया जाए। इससे वैसे स्टूडेंट जिन्होंने जरा से भी पढ़ाई नहीं की है या थोड़ी बहुत पढ़ाई की है या जिनके मन में फेल करने का डर लगा हुआ है, उनके डर दूर हो जाएंगे कि वे फेल नहीं करेंगे। दूसरी बात यह बोली गई है कि वैसे भी ICSE क्लास टेंथ या ISC क्लास ट्वेल्थ में फेल करने वाले स्टूडेंट की संख्या बहुत ही कम, 1000 से भी कम होती है all over India and abroad. इस कंटेक्स्ट में स्टूडेंट फेल करेंगे 2021 के बोर्ड एग्जामिनेशन में ऐसा नहीं लगता। अब वैसे स्टूडेंट के बारे में क्या कहा जाए जो पूरी कॉपी को खाली छोड़ के आ जाए। कंपलसरी सब्जेक्ट ICSE क्लास टेंथ के लिए हिंदी एंड इंग्लिश और संस्कृत या फिर लोकल लैंग्वेज जो इनके बदले में लिए गए होंगे, और इसके साथ ISC क्लास ट्वेल्थ के लिए इंग्लिश और जो उनका स्ट्रीम सब्जेक्ट होगा जैसे अकाउंटेंसी एक पेपर हो गया या फिजिक्स केमिस्ट्री बायो हो गया।
या फिर आपकी ह्यूमैनिटीज के सब्जेक्ट हो गए, उनमें से एक सब्जेक्ट में अगर स्टूडेंट पास कर जाता है, या कुछ ऐसे प्रोसेस किए जाएंगे, टेक्निक को यूज किए जाने की बातें कही जा रही हैं और डिफरेंट लेवल पर यह कंफर्म है कि स्टूडेंट को फेल नहीं किया जाएगा। अब यह पास का लेवल कितना है इसको मैं आपको समझा देता हूं कि ICSE क्लास 10th के लिए 33% है, यानी कि आपको प्रैक्टिकल और प्रोजेक्ट 20 मार्क्स के होते हैं ना, उनमें आपको 33% मार्क्स मिनिमम लाने हैं। इसी तरह से 80 मार्क्स के रिटन बोर्ड एग्जामिनेशन होंगे, उनमें भी आपको 33% मार्क्स लाने होंगे। 26 टू 27 मार्क्स यदि आप स्कोर कर लेते हो आउट ऑफ 80 तो पास कर जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं। अब ऐसे में थोड़ी सी लेनियंसी बरतने की बात कही गई है। ISC क्लास 12th के लिए 33% की बजाय 35% पासिंग मार्क्स, तो उन्हें अपने प्रैक्टिकल या प्रोजेक्ट में भी 35% प्राप्त करने होंगे और जो 70 या 80 मार्क्स के रिटन बोर्ड एग्जामिनेशन होंगे उनमें भी 35% मार्क्स लाने होंगे। यहाँ पर जिच यही है कि ISC के स्टूडेंट थोड़े से ज्यादा फेल करते हैं, उनकी संख्या देश भर में 500 से 600 हो जाती है। तो ऐसे स्टूडेंट को फेल करने से बचाने के लिए CISCE की पॉलिसी है कि स्टूडेंट को हर संभव मार्क्स अवार्ड किए जाएं, उनमें स्टेप मार्किंग की व्यवस्था होगी, स्टूडेंट के अटेम्प्ट पर मार्क्स देने की व्यवस्था होगी। स्टूडेंट ने यदि अपने क्वेश्चन को समझने के बाद आंसर को लिखा है, बीच में ब्रेक या क्रम्बल डाउन हुए हैं या फिर उसके जो मोटिव थे आंसर तक नहीं पहुंच पाए हैं, तो भी स्टूडेंट को मार्क्स लेनियंसी दिए जाएंगे, मतलब काफी उनके साथ उदारता बरती जाएगी कॉपी चेकिंग के मसले। तो यहां पर तो हो गई पास करने वाले की बात। अब है कि मैक्सिमम मार्क्स स्कोर करने के लिए यही फॉर्मूले को यूज किया जाएगा। यह एक पॉजिटिव वाइब से बड़ा काफी होपफुल और ऑप्टिमिस्टिक स्टेप्स है, जिसके लिए एक थम्स अप है। You can consider to subscribe the channel also.